हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Safalta Ka Adda पर। और आज है 20 March 2021। आइए देखते हैं आज के Current Affairs का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने कोरोना के बढ़ते मामलों के कारण किस राज्य से यात्री बस परिवहन बंद करने का फैसला लिया है? यानी कि जो परिवहन सेवा है, बस परि-, बस परिवहन सेवा है, उसे बंद करने का फैसला लिया है मध्य प्रदेश सरकार ने। किस राज्य के बीच? तो ये फैसला लिया है महाराष्ट्र राज्य के बीच। मान लीजिए कि ये महाराष्ट्र है और यह क्या है, यह है एमपी। इन दोनों राज्यों के बीच क्या होता है, बसों का संचालन होता है। तो इस बसों के संचालन को क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया। ये जो परिवहन जो निगम की जो बसें होती हैं, रोडवेज बसें, वो जो परिवहन जो बस संचालन हो रहा था उनको क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया। ये फैसला किसने लिया है, एमपी गवर्नमेंट ने लिया है। और किस राज्य के साथ लिया है, तो महाराष्ट्र राज्य के लिए लिया है। यानी कि जो महाराष्ट्र के साथ मध्य प्रदेश की आने जाने वाली बसें या फिर महाराष्ट्र से मध्य प्रदेश आने जाने वाली बसें हैं, उन सभी को ऊपर उनको बंद करने का, फिलहाल उन पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है मध्य प्रदेश सरकार ने। अब मध्य प्रदेश सरकार ने फैसला लिया है तो सबसे पहले मध्य प्रदेश की बात आपसे करते हैं। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। क्या है? भोपाल। शिवराज सिंह चौहान क्या है? शिवराज सिंह चौहान यहाँ के क्या मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ पर आपको बता दें बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और अगर हम बात करें गवर्नर की तो गवर्नर है यहाँ की कौन है? गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। कौन है? राज्यपाल है कहाँ की? राज्यपाल है मध्य प्रदेश की आनंदीबेन पटेल। अब यहाँ पर हम विकल्पों की अगर बात करें, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, इनके बारे में भी थोड़ा सा जानते हैं। पहले बात कर लेते हैं आपसे, पहले बात करते हैं हम आपसे महाराष्ट्र राज्य के बारे में। किसके बारे में? महाराष्ट्र के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र के बारे में नीचे लिखा हुआ नहीं है। तो महाराष्ट्र की अगर आपसे बात करें तो यहाँ की राजधानी है मुंबई। क्या मुंबई कैपिटल है कहाँ की? महाराष्ट्र राज्य की। और यहाँ पर सरकार है शिवसेना की गठबंधन के साथ, ये बात आपको याद रखनी है। किसकी? गठबंधन के साथ सरकार है महाराष्ट्र राज्य के अंदर, किसकी? शिवसेना की। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं उद्धव ठाकरे। कौन है? उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हैं, ये शिवसेना से ही हैं, ये बात आपको याद रखनी है। और जो यहाँ के राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं, वो हैं भगत सिंह कोश्यारी। इनका नाम है कौन? भगत सिंह कोश्यारी राज्यपाल हैं। कहाँ के? तो भगत सिंह कोश्यारी राज्यपाल हैं महाराष्ट्र राज्य के। अब बात कर लेते हैं आपसे भी अन्य विकल्पों के बारे में। उत्तर प्रदेश की आपसे बात करते हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। क्या? लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, ये बात आपको याद रखनी है। और यहाँ की जो लखनऊ से दो तीन क्वेश्चन परीक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं, उनको एक बार थोड़ा सा देखते हैं। एक तो है कि नवाबों का शहर। क्या नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? तो लखनऊ को नवाबों का शहर कहा जाता है। एक बात और आपको याद रखनी है, लखनऊ कौन सी नदी किनारे स्थित है? तो लखनऊ गोमती नदी किनारे स्थित है। साथ ही साथ एक बात और याद रखनी है, जो उत्तर प्रदेश का हाईकोर्ट है, इलाहाबाद हाईकोर्ट, उसकी खंडपीठ भी लखनऊ के अंदर ही है, ये बात भी आपको याद रखनी है। इस राज्य के अंदर भी बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, यहाँ की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। अब यहाँ पर बहुत से स्टूडेंट क्वेश्चन करेंगे कि एमपी की भी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और यूपी की भी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। जो हमारे से न्यू, जो हमारे से नहीं जुड़े हुए स्टूडेंट है वही क्वेश्चन करेंगे या फिर जो न्यू स्टूडेंट है, क्योंकि इसको इस बात को लेकर विशेष रूप से मैं क्लास ले चुका हूँ पहले, लगभग काफ़ी समय पहले मैंने क्लास ली थी। चाहे तो हम बात कर लें यहाँ की यूपी और एमपी की, एमपी तो ये रहा और यूपी ये रहा, यानी कि यूपी और एमपी। अब एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे रह सकता है? ऐसे कि अभी हमने अभी जिक्र किया किसका, भगत सिंह कोश्यारी का। तो आपको बताएं कि भगत सिंह कोश्यारी जो है वो महाराष्ट्र राज्य के साथ साथ गोवा के भी राज्यपाल हैं। अब एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे रह सकता है? और इसी के साथ साथ इसको लेकर हमने एक विशेष रूप से क्लास ली थी कि एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे। और मात्र इतना ही नहीं, उस क्लास के अंदर हमने ये भी चर्चा किया था कि राज्यपाल के बारे में और भी बातें पढ़ी थी। ये भी उसके अंदर बताया गया था कि जम्मू कश्मीर राज्य के अंदर राज्यपाल की नियुक्ति क्यों नहीं होती और वहाँ के अंतिम राज्यपाल कौन थे। और ये भी विशेष रूप से बताया गया था, आनंदीबेन पटेल की बात कर लें, भगत सिंह कोश्यारी की बात कर लें, कि एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे है। अगर आप में से जो स्टूडेंट है जिन्होंने इस बात को, इस क्लास को नहीं लिया है, जो इस बारे में इस टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं, अपनी शंकाएं दूर करना चाहते हैं, तो एक क्लास आपको मिल जाएगी। लगभग कुछ समय पहले इस क्लास को लिया गया था, उसके ऊपर आनंदीबेन पटेल और भगत सिंह कोश्यारी दोनों के फोटो भी लगे हुए हैं, तो उस क्लास को आप जरूर ले लें। तो आइए मैं आप उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है, राज्यपाल यहाँ की आनंदीबेन पटेल हैं। अब बात गुजरात राज्य की करते हैं। गुजरात की राजधानी कैपिटल है यहाँ की क्या है, कैपिटल यहाँ की गांधीनगर, और इस राज्य के अंदर भी बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यहाँ के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी जो कि बीजेपी से ही है, और आचार्य देवव्रत हैं यहाँ के राज्यपाल। क्या है? आचार्य देवव्रत राज्यपाल हैं। कहाँ के? ये राज्यपाल है गुजरात के। अब बात राजस्थान की अगर आपसे करें तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर। क्या है? जयपुर। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं कौन? अशोक गहलोत। यहाँ पर सरकार है आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की, यानी कि कांग्रेस पार्टी की। बात कलराज मिश्र की करें तो कलराज मिश्र कौन है? ये राज्यपाल हैं। कहाँ के? राजस्थान के। राजस्थान से एक बात और याद रखनी है, ये पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा बनाता है, जैसे कि पंजाब भी बनाता है। यानी कि जैसे अगर हम बात कर लें, क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ, पूछ लिया जाता है कि राजस्थान किस राज्य, किस देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है या किस देश के साथ अपनी सीमा बनाता है, राजस्थान के साथ किस देश की सीमा मिलती है। तो पाकिस्तान के साथ सीमा मिलती है राजस्थान की, पंजाब की, जम्मू कश्मीर की। उसी प्रकार से बात करें जैसे कि बिहार उत्तर प्रदेश का उदाहरण लें तो बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा बनती है वो कौन से देश के साथ बनती है? तो बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा नेपाल के साथ बनती है। आज की हमारी जो Current Affairs की क्लास आपको कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट के अंदर अपनी राय जरूर रखें। क्लास को अभी तक आपने लाइक तो कर ही दिया होगा और अंतिम समय में चलते हुए इसको शेयर भी जरूर कर दें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन प्रेस कर पूरी तरीके से सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किसे 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद की है? तो हाल ही में द वर्ल्ड बैंक ने 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद की है बांग्लादेश की। किसकी? बांग्लादेश की मदद की है किसके माध्यम से? 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान करके। किसने की है? विश्व बैंक ने। पहले जानते हैं बांग्लादेश के बारे में, क्योंकि मदद हुई बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, राष्ट्रपति हैं यहाँ के Abdul Hamid. Abdul Hamid president of Bangladesh, prime minister of Bangladesh Sheikh Hasina, और कैपिटल ऑफ बांग्लादेश है ढाका। अब बात कर लेते हैं विश्व बैंक के बारे में, थोड़ा सा आप आपसे जानते हैं। विश्व बैंक की अगर आपसे बात करें तो विश्व बैंक जो है, विश्व बैंक की अगर आपसे बात करें विश्व बैंक की स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में। कब विश्व बैंक की स्थापना हुई थी? जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1944 में। कब? 1944 में इसकी स्थापना हुई थी, जुलाई 1944 में। और इसके मुख्यालय की अगर आपसे बात करें तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है, किसका? यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं? तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड बैंक की। वाशिंगटन डीसी के अंदर इसका क्या है? वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय, बात आपको याद रखनी। क्या? वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है, किसका? वर्ल्ड बैंक का, यानी कि विश्व बैंक का। अब यहाँ पर हमें दो विकल्प और मिले हैं, चीन और पाकिस्तान, इनके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो अगर आपसे बात चाइना की करें यानी कि चीन की, तो राजधानी यहाँ की बीजिंग है। राष्ट्रपति यहाँ के कौन है? Xi Jinping. करेंसी है चाइना की क्या? रेनमिनबी भी चाइना की करेंसी है, बात आपको याद रखनी है। अब बात कर लेते हैं आपसे पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान और चीन वैसे हमारे यहाँ पर विकल्प में थे ही, लेकिन दोनों ही हमारे पड़ोसी देश भी हैं। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद। यहाँ के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी, प्रधानमंत्री हैं यहाँ के इमरान खान। कौन? इमरान खान प्रधानमंत्री हैं और इमरान खान अपने आप में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर भी रह चुके हैं। ये पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं, ये बात आपको याद रखनी है, यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेटर। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो हमारा अगला क्वेश्चन है digital governance state road show किसने लॉन्च किया है? तो हाल ही में digital governance state road show launch किया गया है। इसे लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने। किसने किया है? Digital governance state road show को लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट इंडिया ने। अगला क्वेश्चन है हमारा संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई, संयुक्त अरब अमीरात के क्रिकेटरों नावेद और शमन पर आठ साल का प्रतिबंध किसने लगाया है? इनको एट ईयर्स के लिए बैन कर दिया गया है, आठ साल के लिए इनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया है। यूएई के, किसके? यूएई के। तो यूएई के क्या है? क्रिकेटर है नावेद और शमन, इन पर आठ साल का प्रतिबंध लगा है आईसीसी ने। आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने। किसने? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इनके ऊपर प्रतिबंध लगाया है। अब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने प्रतिबंध लगाया है तो इसकी बात करें, इसकी स्थापना पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ में हुई थी और इसका मुख्यालय है कहाँ पर? दुबई के अंदर मुख्यालय है। पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? आईसीसी की स्थापना पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को और दुबई में मुख्यालय है आईसीसी का। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, किसके वैज्ञानिकों ने बैकल झील के अंदर एक बड़ा टेलीस्कोप लगाया है? बैकल झील के अंदर एक बड़ा टेलीस्कोप लगाया है रूस के वैज्ञानिकों ने। किसके देश, किस देश के वैज्ञानिकों ने? रूस के यानी कि रशिया के वैज्ञानिकों ने बैकल झील के अंदर एक बड़ा टेलीस्कोप लगाया है। अब रशिया के वैज्ञानिकों ने लगाया तो रूस की बात करें तो रूस की राजधानी मॉस्को है और यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। कौन है? व्लादिमीर पुतिन राष्ट्रपति हैं रूस के और राजधानी यहाँ की मॉस्को है। रूस की बात हो गई, चाइना अमेरिका की बात करें तो अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी है, जहाँ पर वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है, हमने ऊपर पढ़ा था वाशिंगटन डीसी। और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं जो बाइडन, ये बात आपको याद रखनी है। अमेरिका के। चीन की बात हम ऊपर कर कर आए हैं, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग और करेंसी रेनमिनबी और कैपिटल यहाँ की बीजिंग है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा वर्ल्ड स्लीप डे, सोने वाला दिन। वर्ल्ड स्लीप डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड स्लीप डे आपको बता दें प्रत्येक वर्ष मार्च माह के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाता है, यानी कि फ्राइडे में इसे मनाया जाता है। किसे? जो थर्ड फ्राइडे होता है, थर्ड फ्राइडे मनाया जाता है। थर्ड फ्राइडे कौन से मंथ का? मार्च मंथ का।
तो मार्च माह के तीसरे शुक्रवार को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड स्लीप डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस पूर्व क्रिकेटर को 2020 के S J British sports journalism award से सम्मानित किया गया है? तो S J British sport journalism award 2020 वाला, इससे किसे सम्मानित किया गया है? तो ये पूर्व क्रिकेटर है कौन? माइकल होल्डिंग। तो माइकल होल्डिंग है पूर्व क्रिकेटर, इन्हें 2020 के लिए S J British sports journalism award से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस देश के प्रधानमंत्री मार्क रूटे ने मार्क मार्क रूटे ने चुनाव में लगातार चौथी बार जीत दर्ज की? तो मार्क रूटे ने चुनाव में लगातार चौथी बार जीत दर्ज की है। ये प्रधानमंत्री बन गए हैं कहाँ के? नीदरलैंड के। तो नीदरलैंड के प्रधानमंत्री थे, लेकिन फिर से चुनाव में चौथी बार जीत दर्ज करके फिर से प्रधानमंत्री बन गए हैं नीदरलैंड के। कौन? मार्क रूटे। मार्क रूटे इनका नाम है। राजधानी की अगर बात करें तो नीदरलैंड की राजधानी क्या है? तो वह है एम्स्टर्डम। क्या? एम्स्टर्डम कैपिटल ऑफ नीदरलैंड है, ये बात आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, समिया सुलुहू किस देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति बनी है? तो समिया सुलुहू ये प्रथम महिला राष्ट्रपति बन गई हैं तंजानिया की। इन्होंने अभी हाल ही में शपथ ली है। कहाँ की? तंजानिया की। ये क्या बन गई है? तो तंजानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति बन गई है समिया सुलुहू। अब ये बनी कैसे हैं इसके बारे में अभी हमने कल एक Current Affairs के अंदर एक क्वेश्चन पढ़ा था, तंजानिया के जो राष्ट्रपति जो थे यहाँ के, उनका अचानक निधन हो गया था, उनके स्थान पर ये यहाँ की अब क्या बनी है, ये पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। कौन? इनके हस्बैंड का निधन हो गया था। अब अगर हम बात करें यहाँ पर राजधानी के बारे में कि तंजानिया की राजधानी क्या है, तो तंजानिया की राजधानी है डोडोमा। क्या है? कि हमने कल भी पढ़ा था, तंजानिया की कैपिटल है डोडोमा, ये बात आपको याद रखनी है, डोडोमा। अगला क्वेश्चन है हमारा, खुदरा आकर्षण सूचकांक में बेंगलुरु कौन से नंबर पर आया है? तो खुदरा आकर्षण सूचकांक में बेंगलुरु नंबर पर रहा है दूसरे नंबर पर। कौन से नंबर पर? दूसरे नंबर पर रहा है खुदरा आकर्षण सूचकांक में बेंगलुरु। बेंगलुरु की अगर आपसे बात करें तो बेंगलुरु कर्नाटका में है और कर्नाटका की राजधानी है, कैपिटल ऑफ कर्नाटका भी है बेंगलुरु, ये बात आपको याद रखनी है। अगर कर्नाटक की यहाँ पर बात आई तो कर्नाटक की आपसे बात करें तो मुख्यमंत्री कर्नाटक के कौन है? बी एस येदियुरप्पा। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है वजूभाई वाला। कौन है? वजूभाई वाला यहाँ के राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है, ये बात भी आपको याद रखनी है। इसे दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। आज की तुम्हारी Current Affairs में समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल Safalta Ka Adda सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, यानी कि पूरी तरीके से सब्सक्राइब जरूर करें। पूरी तरीके से सब्सक्राइब करने से आपको क्या फायदा होगा, जो भी हमारी नई क्लास आएगी, जो भी हमारी नई वीडियो आएगी, उसका नोटिफिकेशन, उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिलेगी। तो इसलिए पूरी तरीके से सब्सक्राइब जरूर करें।